एक दिन अर्जुन नदी के किनारे घूम रहे थे, तब उन्होंने कहा, मैंने सुना है कि अयोध्या के राजा राम महान धनुर्धर थे। मैं अपने बाणों से तीरों का एक ऐसा पुल बना चुका हूं जिससे इंद्र के हाथी स्वर्ग से उतरकर धरती पर आए थे। इस बात में कोई संदेह नहीं है कि श्री राम, जिनकी पत्नी को रावण उठाकर ले गया था, उन्हें वापस लाने के लिए समुद्र के आर पार बाणों का पुल बनाने में सक्षम रहे होंगे। उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया? क्या वे मेरे जितने सक्षम धनुर्धर नहीं थे? वहीं पास में पेड़ पर बैठे हुए हनुमान जी ने ये बात सुन ली और उन्हें अर्जुन की ये बात अच्छी नहीं लगी। वे पेड़ से छलांग लगाकर नीचे आए और अर्जुन से कहा, बाणों का पुल वानरों का बोझ नहीं उठा सकता था, इसलिए उन्होंने पत्थर को मिलाकर पुल बनाया था। तुम इस नदी के आर पार बाणों का पुल बनाने का प्रयास करो और देखो कि क्या वे एक वानर का बोझ सहन कर पाएगा। क्योंकि अर्जुन हनुमान जी को नहीं पहचानते थे, इसलिए उन्होंने सोचा कि ये वानर मेरा मजाक उड़ा रहा है। इसलिए अर्जुन ने नदी के ऊपर बाणों का पुल बना दिया। पुल बनते ही हनुमान जी ने उन पर एक पैर रखा और पुल टूट गया। इस पर हनुमान जी हंसते हुए अर्जुन से बोले, क्या तुम्हें अच्छी तरह से याद है कि तुमने इंद्र के हाथी को स्वर्ग से धरती पर लाने के लिए बाणों का पुल बनाया था? इस बात से अर्जुन ने स्वयं को इतना अधिक अपमानित महसूस किया कि उसने मन में आत्महत्या का विचार कर लिया। तभी वहां से गुजर रहे किसी ऋषि ने कहा, बाणों का पुल दोबारा बनाओ और इस बार तुम बाण छोड़ते समय राम कृष्ण हरि जपते जाना और फिर देखना क्या होता है। अर्जुन ने उनके कहे अनुसार ही किया। अब की बार वानर ने जब पांव रखा तो वे पुल जोका तो रहा। हनुमान जी तब अपने वास्तविक रूप में प्रकट हुए और उस पुल पर नृत्य करने लगे, लेकिन पुल का फिर भी कुछ नहीं हुआ। फिर हनुमान जी ने अपना आकार बढ़ाया और पर्वत के समान हो गए, लेकिन फिर भी पुल का कुछ नहीं बिगड़ा। इस पर ऋषि ने अर्जुन से कहा, ये राम नाम का ही प्रताप है कि लंका के तट पर बना पत्थरों का पुल वानरों के भारी वजन के बावजूद नहीं टूटा। उसी प्रकार कृष्ण के नाम की बदौलत बाणों का पुल हनुमान जी का वजन उठा पाया। इस जगत में सिर्फ शक्ति से ही काम नहीं चलता, दिव्य आशीर्वाद भी होना आवश्यक है। कृष्ण ही राम है, वे दोनों ही हरि अथवा विष्णु है। ये बात हमेशा याद रखना, कृष्ण के बिना तुम्हारा अस्तित्व नहीं है। तुम नर हो और वे नारायण है। अर्जुन ने ऋषि को झुककर प्रणाम किया और फिर अपने घमंड के लिए क्षमा याचना करते हुए हनुमान जी के पैरों में गिर गए और उनसे क्षमा याचना की। तब अर्जुन ने हनुमान जी से पूछा, इसका क्या अर्थ है कि मैं नर हूँ और कृष्ण नारायण है? इस पर हनुमान जी ने कहा, ये रहस्य शीघ्र ही तुम्हारे सामने आएगा। दर्शकों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पर यहाँ तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।